अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाई, टॉपिक का नाम biology and the service of mankind, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। आज पूरी दुनिया में जितने भी प्लांट की एग्जिस्टिंग वैरायटी है, आजकल हम उसको इंप्रूव कर रहे हैं biology की मदद से। और न्यू न्यू प्लांट्स की जो वैरायटी है, जो कि डिजीज़ रेजिस्टिंग वैरायटी है, आजकल हम उसको डेवलप कर रहे हैं। न्यू पोल्ट्री ब्रीडर्स हम डेवलप कर रहे हैं सिलेक्टिव ब्रीडिंग से, ताकि तेज़ी के साथ हमें वाइट मीट मिल जाए और इस तरह से हम पोल्ट्री ब्रीडर्स बनाना शुरू कर रहे हैं। इवन के ट्रांसजेनिक प्लांट और ट्रांसजेनिक एनिमल्स हमने प्रोड्यूस करवाए जेनेटिक इंजीनियरिंग से। ट्रांसजेनिक प्लांट का मतलब ऐसे प्लांट जिनके अंदर फॉरेन डीएनए हो, किसी और का डीएनए हो, या ट्रांसजेनिक एनिमल ऐसे एनिमल जिसके अंदर फॉरेन डीएनए होता है, आप उनको ट्रांसजेनिक एनिमल कहते हैं। और इन दोनों तरह की टाइप्स को बनाने के लिए जो फील्ड हमें मदद दे रही है बड़ा, उसका नाम क्या है, जेनेटिक इंजीनियरिंग है। इवन की इवन आजकल cloning का मेथड आ चुका है। cloning का मतलब प्रोड्यूस करवाना जेनेटिकल आइडेंटिकल कॉपीज को। अब ये जेनेटिकल आइडेंटिकल कॉपीज किसी भी ऑर्गेनिज्म की हो सकती है और ये जिस मेथड से करवा रहे हो उसका नाम ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। ये भी biology के अंदर हो रहा है। biology मदद दिया है टिश्यू कल्चर करवाने में। टिश्यू कल्चर का मतलब एक प्लांट्स को टिश्यू की मदद से कंप्लीट ग्रो करवाना, they are called tissue culture method है। मतलब ग्रो करवाना टिश्यू से, लिविंग ऑर्गेनिज्म से, आउटसाइड in आर्टिफिशियल मीडियम, किसी आर्टिफिशियल मीडियम में रख के टिश्यू से कंप्लीट प्लांट को ग्रो करवाना, they are called tissue culture है। इवन की इवन जो पेस्ट होते हैं ना, पेस्ट जो कि ऑर्गेनिज्म है जो हार्म्स नुकसान देते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म को, इनको मारने के लिए आजकल हमने केमिकल बनाना शुरू कर दी है। उनका नाम इंसेक्टिसाइड है, फंगिसाइड है, पेस्टिसाइड है। जैसे कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए जो केमिकल यूज होता है उसको इंसेक्टिसाइड कहते हैं, और ऐसा केमिकल जो फंजाई को मारने के लिए यूज होता है उसको फंगिसाइड कहते हैं, और जो पेस्ट के लिहाज से अगर कोई केमिकल यूज होता है आप उसको पेस्टिसाइड कहते हैं। तो ये सारे जो केमिकल्स हैं जिसकी मदद से बना रहे हैं बड़ा, उसका नाम biology है। बायोलॉजिकल कंट्रोल भी biology की मदद से एक ऐसा मेथड यूज हो रहा है जिससे लिविंग ऑर्गेनिज्म को कंट्रोल किया जाता है लिविंग ऑर्गेनिज्म की मदद से। जैसे कि हैफिड है, एक कीड़ा, ये अटैक करता है वॉलनट ट्रीज, जितने भी अखरोट वाले दरख्त हैं उनको ख़राब करता है, उनको तबाह करता है। अब हैफिड को मारने के लिए हमने वैस्प, जो बूंद होते हैं पीले कलर के, इसको यूज़ करते हैं। तो वैस्प की मदद से हैफिड को कंट्रोल करना, लिविंग ऑर्गेनिज्म से लिविंग ऑर्गेनिज्म को कंट्रोल करना ताकि पोल्यूशन ना हो, they are called biological control है। इसी तरह आगे हमारे पास काफ़ी ज़्यादा टेक्निक है, मैं आपको बताता चलूँ कि ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज अ लॉन्ग और शॉर्ट के लिहाज से। एक टेक्निक है जिसका नाम pasteurization है। लुइस पास्चर ने डेवलप किया था ताकि दूध को प्रिजर्व किया जा सके, दूध की हिफाजत की जा सके, दूध के अंदर जितने भी जरासीम उनको मारा जा सके और मेरे बच्चे इसको प्रिवेंट किया जा सके स्पोइलेज से। ये जो मेथड है लुइस पास्चर ने जो निकाला जाए pasteurization है। Hydrophonic culture technique biology की मदद से आई। Hydrophonic culture technique एक बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन भी है और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म भी है, जिसमें करते क्या है।
हम टेस्ट करते हैं। क्या टेस्ट करते हैं? Whether a certain nutrient essential for plant और नॉट। जो कि एक न्यूट्रिएंट्स है वो न्यूट्रिएंट्स क्या प्लांट के लिए इंपॉर्टेंट है ग्रोथ के लिए या नहीं है। ऐसे टेस्ट करने वाले मेथड को नाम दिया जाता है या टेक्निक को नाम दिया जाता है hydrophonic culture technique है। इस टेक्निक की मदद से हम प्लांट को ग्रो करवा सकते हैं एयरेटेड वाटर, हवादार पानी के अंदर, मट्टी के अंदर नहीं, हवादार पानी के अंदर आप ऐसे मेथड को यूज करके प्लांट को ग्रो करवा सकते हैं। और इवन की even yet is not a feasible, ये आजकल के वक्त में बहुत महंगी टेक्निक आप यूज़ नहीं कर सकते। इसको यूज़ करवाया जाता है एस्ट्रोनट्स जो कि एक सियारे से दूसरे सियारे में जाते हैं, जो एस्ट्रोनट्स होते हैं वो इस टेक्निक को यूज़ करते हैं वेजिटेबल को ग्रो करवाने के लिए। एक टेक्निक है IDM जो कि biology की मदद से हो रहा है। IDM का मतलब है इंटीग्रेटेड डिजीज मैनेजमेंट। पेपर में IDM के नाम से भी आता है, इंटीग्रेटेड डिजीज मैनेजमेंट के नाम से भी आता है। IDM का मतलब है डिजीज के खिलाफ लड़ना, कॉम्बैट करना। जब डिजीज के खिलाफ लड़ा जाता है तो यूटिलाइज किए जाते हैं काफ़ी ज़्यादा मेथड को, काफ़ी ज़्यादा मेथड को यूज़ किया जाता है उन बीमारियों के खिलाफ लड़ने के लिए, और जिसके लिए हमें ज़रूरत होती है, रिक्वायर होती है, और इंश्योरिंग, और बताया जाता है पा-, पार्टिसिपेशन ऑफ कम्युनिटी, कि कम्युनिटी को पार्टिसिपेट करवाया जाता है कि यार ये बीमारी ऐसे फैलती है, इससे ऐसे बचा जाता है। इस प्रोग्राम के अंदर ऐसे प्रोग्राम को नाम दिया जाता है IDM, इंटीग्रेटेड डिजीज मैनेजमेंट, जिसमें कम्युनिटी को अवेयरनेस दी जाती है और ताकि कैसे सेवरिटी बचा जा सके इस प्रॉब्लम से, कैसे ये बीमारी फैलती है और इसका इलाज क्या है। ये सारी के सारी कम्युनिटी के जो अवेयरनेस देने वाला जो प्रोग्राम है इसका नाम क्या है बेटा? IDM. ये बड़ा important as a short long MCQs class topic था जिसका नाम है biology and the service of mankind है। मैं एक ज़रा सी टर्म बता के ना टॉपिक ख़त्म कर हो चुका है, वैसे मैं एक बता दूं, प्रिवेंटिव मेजर में ना दो बीमारी बड़ी मशहूर है, एक है एड्स और एक है हेपेटाइटिस। हेपा का मतलब होता है लीवर, टाइटस का मतलब इन्फ्लामेशन। एड्स का पूरा नाम क्या है? अक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम है, ठीक है। Acquired immune deficiency syndrome, syndrome का मतलब होता है कोई भी ऐसी बीमारी जिसके काफ़ी ज़्यादा सिम्टम्स होते हैं, कॉम्प्लिकेशंस होती है, तो कॉम्प्लिकेशन वाली जो बीमारी होती है उसके साथ सिंड्रोम लग जाता है। एड्स को करने वाला एच आई वी वायरस है और हेपेटाइटिस करने वाला एच वायरस है। वो एच ए वी भी हो सकते हैं, एच बी वी भी हो सकता है, एच सी वी भी, एच डी वी और एच ई वी भी हो सकता है। जैसे कि एड्स का ये जो जरासीम है कैसे फैलता है? सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से आता है बॉडी के अंदर, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से, और even contaminated syringes, surgical instrument को यूज करके ही हमारी बॉडी में आ जाता है और हमें एड्स की बीमारी कर देता है। हेपेटाइटिस का जरासीम कैसे स्प्रेड होता है? ब्लड की मदद से, और इवन जो कंटेमिनेटेड सिरिंजेस है, जो, जो, जो कि गंदी सिरिंजेस है, जो कि एक दफ़ा यूज़ हो चुकी है, अगर वही सिरिंज किसी और में यूज़ होगी तो उसको भी हेपेटाइटिस हो जाएगा, और सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट से स्प्रेड होता है जिसका नाम क्या है? हेपेटाइटिस है। जज़ाकल्लाह खैर।